Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. इंजीनियर अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस video में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की अन्य सीरीज कंप्लीट अवेलेबल हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state, JEE, GATE, BTech, AMI के एग्जामिनेशन के लिए कर पाएंगे। इससे पिछली video में साथियों हमने जाना था फोर्जिंग के एडवांटेज के बारे में चर्चा की थी। एक्स्ट्रा आपके पास है तो यहाँ आप नोट कर सकते हैं, स्पेस अवेलेबल है आपके पास। इंजीनियरिंग स्ट्रेस और ट्रू स्ट्रेस के बारे में जानकारी ली थी, किस प्रकार से एक दूसरे से इन्हें रिलेटेड कर सकते हैं और क्या इनकी पृष्ठभूमि होती है, कहाँ से आते हैं, किस प्रकार से इनमें चेंज होता है, क्यों इनकी आवश्यकता पड़ती है, ये सब हमने डिटेल में जान लिया था, इनका रिलेशन भी देख लिया था। इसी प्रकार इसी क्रम में चला जाए तो ट्रू स्ट्रेन के बारे में बात कर लेते हैं। स्ट्रेन भी कहीं ना कहीं रही, रही होगी, स्ट्रेन आपने पढ़ी है। जब भी बात की जाए सिंपल स्ट्रेन या इंजीनियरिंग स्ट्रेन की बात की जा रही होगी, लेकिन बात ट्रू स्ट्रेन की की जाए तो आपको कुछ चेंज देखने को मिलेगा। ट्रू स्ट्रेन की बात की जा रही है तो उसी क्षण जिस क्षण आप जांच कर रहे हैं, आपको आवश्यकता है मापने की, उसी क्षण की बात करें तो ट्रू स्ट्रेन वो कहलाएगी। जैसे ट्रू स्ट्रेन क्या होगा, चेंज इन लेंथ होता है डिवाइडेड बाय ओरिजिनल लेंथ होता है, या फिर कहा जाए simple strain change in length divided by original length होती है। लेकिन यहाँ पर चेंज इन लेंथ उस क्षण की बात की जा रही है जहाँ पर आप किसी प्रोडक्ट को या वर्क पीस को खींच रहे हैं, उस पर लोड स्ट्रेस लगा रहे हैं, किसी क्षण आप बात कर रहे हैं कितनी उसकी लेंथ है, उसी क्षण उसमें जरा सा चेंज जरूर आया होगा, उसकी लेंथ इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, जिसको हम डेल एक्स से डेल एल से एक्सप्रेस कर रहे हैं, डी एल से। इसे आप डी एल जो डिफरेंशियल एलिमेंट होता है वो समझ सकते हैं, कोई छोटा सा पोर्शन है उसकी बात की जा रही है। टोटल स्ट्रेन, ट्रू स्ट्रेन की बात की जाए, टोटल ट्रू स्ट्रेन कितनी होगी, यदि इस पर आप लिमिट लगा देंगे, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो आपको टोटल ट्रू स्ट्रेन प्राप्त हो जाएगी। तो इसी इक्वेशन पर आप इंटीग्रेशन कर देंगे, लिमिट लगाएंगे, original length to final length, जो ओरिजिनल लेंथ थी या स्टार्टिंग में जहाँ से आप बात कर रहे हैं फाइनल लेंथ तक कितना चेंज देखने को मिलता है। टोटल लेंथ की बात कर दी जाए तो कम्प्लीटली जो आपको सोल्यूशन मिलेगा, फाइनल प्रोडक्ट मिलने वाला है वो क्या होगा, या इसका इंटीग्रेशन करेंगे वन अपॉन एक्स वाला तो लॉग एक्स या एल एन नेचुरल लॉग यदि लगाएं तो एल एन एल आपको प्राप्त होता है, एल एन एल। अब इस पर लिमिट लगी हुई है, लिमिट लगा देते हैं, ओरिजिनल लेंथ एल ओ, यहाँ पर फाइनल लेंथ या लोअर लिमिट या अपर लिमिट के नाम से जैसे हम जानते हैं, यहाँ लिमिट चेंज कर सकते हैं। ये सिंपल आपने बहुत बार अभ्यास किया होगा इन चीज़ों का। तो यहाँ पर ट्रू स्ट्रेन जिसे इप्सिलॉन से हम एक्सप्रेस कर रहे थे तो यहाँ पर टी लगा दिए ट्रू के लिए, ट्री जो ट्रू स्ट्रेन है इप्सिलॉन टी से एक्सप्रेस की गई है, is equal to L N final length minus L N original length. यहाँ पर इसको लॉग को या लिमिट को यूज़ कर लिया गया है तो final length minus original length. अब इनको लॉग की प्रॉपर्टी से आप चेंज कर सकते हैं, यदि इस प्रकार से लिखा हुआ हो तो ये डिवाइड में आ जाता है, L F divide by L original आ जाएगा, तो epsilon T is equal to L N L F divide by original length आपको प्राप्त हो जाएगी। इस प्रकार से लॉग की प्रॉपर्टी आप देख सकते हैं, इस प्रकार से लॉग लिखा हुआ लिखा हुआ कहीं मिले L N M minus L N N, तो इनको आप चेंज कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, L N M divide by N ये प्रॉपर्टी यूज कर ली गई है, तो इस इक्वेशन से इसको इस प्रकार से अपडेट कर कर लिख दिया गया है ट्रू स्ट्रेन। अब इसे आगे लेकर आ सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। जैसा आपको बताया था फॉर्मिंग में आपका वॉल्यूम कांस्टेंट बना रहेगा, वॉल्यूम एरिया इनटू लेंथ होता है, तो यहाँ पर लेंथ को हम एरिया में इस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। ये आपने पिछली सीरीज़ में या पिछली वीडियोज़ में डिटेल में अच्छे समझ लिया होगा, यहाँ फिर भी आपके लिए एग्जाम्पल है। Original area, original length is equal to final area, final length, ये बराबर रहेंगे क्योंकि वॉल्यूम है, ये भी वॉल्यूम है, ये भी वॉल्यूम है, ओरिजिनल फाइनल तो कांस्टेंट है, बराबर रहेगा। लेंथ बढ़ेगी तो एरिया घटेगा, एरिया घटेगा तो लेंथ बढ़ेगी, ये रिलेशन फॉलो करेंगे। तो इस रिलेशन से आप यहाँ लिख पा रहे हैं epsilon T is equal to L N original area divided final area. आप इसको और आप अपडेट कर सकते हैं क्योंकि ये रिलेशन हमने देख लिया था, L N one plus epsilon, इस प्रकार से इसे आप अपडेट कर सकते हैं। तो अब आपको ट्रू स्ट्रेन पता चल गया, ट्रू स्ट्रेन आप किस प्रकार से एक्सप्रेस कर सकते हैं। यदि बात की जाए for circular cross section, circular cross section की बात की जाए तो एरिया आप चेंज कर सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं। E T equal to natural log लगा हुआ होगा आपका, ओरिजिनल एरिया क्या होगा, क्रॉस सेक्शन आपका सर्कुलर है, pi by four into D square होगा, तो ओरिजिनल डायमीटर है यहाँ पर, नीचे फाइनल डायमीटर होगा pi by four D square, original divide by final, तो पाई बाई फोर से pi by four cancel out हो जाएगा, दोनों पर स्क्वायर लगा हुआ है तो इन्हें अलग से अपडेट कर कर लिख लेते हैं। तो हमें फाइनल टर्म प्राप्त होती है एल एन ब्रैकेट में है D original divided by D final, तो इनका होल स्क्वायर है दोनों का। अब इसे भी आप लॉग की प्रॉपर्टी से चेंज कर सकते हैं। किस प्रकार से, ये लॉग में है तो इसको आप स्क्वायर को आगे ला सकते हैं, epsilon T is equal to two L N D original divide by D final, इस प्रकार से आप इसे चेंज कर सकते हैं। आप प्रॉपर्टी देखना चाहें लॉग की, एल एन एक्स यदि पावर में है एक दूसरे को आप रिप्लेस कर सकते हैं, अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ अपडेट कर कर इस इक्वेशन को लिख दिया गया। अब इन सारी रिलेशनों को आप जोड़ सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, कंक्लूड कर सकते हैं, जहाँ भी जैसी आपको आवश्यकता पड़े। शस्त्र आपके हाथों में दे दिए गए हैं, शस्त्र और शास्त्रों का अध्ययन करें, समझें कहाँ किस शस्त्र का इस्तेमाल करने वाला है, शास्त्रों से आपको अवश्य पता चलेगा। जैसी रिक्वायरमेंट होगी आप उस हिसाब से का काम लेकर अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। कैसा भी न्यूमेरिकल आए तो आप ये रिलेशन याद रखते हैं, आपको पता है तो आसानी से आप सॉल्व कर पाएंगे। रिलेशन फाइनल और देख लेते हैं। True stress is equal to engineering stress multiply one plus epsilon, जिसे इंजीनियरिंग स्ट्रेन हम पढ़ते हैं। ट्रू के लिए यहाँ पर टी आ जाएगा, जबकि हम इंजीनियरिंग के लिए लगाते नहीं हैं, सिंपल पढ़ते हैं, स्ट्रेस पढ़ लेते हैं, इप्सिलॉन पढ़ लेते हैं, लेकिन उसे आप इंजीनियरिंग समझें। जब बात ट्रू की की जाएगी तो टी आपको लगाना होगा या स्पेशल मेंशन करना होगा कि ये बात ट्रू स्ट्रेस या स्ट्रेन की की जा रही है। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो आपकी सॉल्यूशन, आपके कन्फ्यूजन सॉल्व करने में सक्षम रही होगी, कामयाब हुई होगी। यदि अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।